नमस्कार साथियों, Infusion Notes के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। यह सेशन रहेगा India GK का। इस सेशन में 25 महत्वपूर्ण क्वेश्चन साथियों India GK के देखेंगे। ये सभी क्वेश्चन उन सभी प्रतियोगिता परीक्षा के लिए साथियों समान रूप से उपयोगी रहेंगे जिनमें India GK पूछा जाता है। आज के जो 25 क्वेश्चन है साथियों वो नहर व कृषि से संबंधित ज़्यादा प्रश्न इसमें ऐड किए गए हैं। यह प्रश्न साथियों आपके लिए काफ़ी उपयोगी रहेंगे। वन लाइनर के रूप में यह सेशन रहता है जिससे आपका कम समय लगता है और आपको महत्वपूर्ण 25 क्वेश्चन India GK के मिल जाते हैं। मेरे द्वारा किया जा रहा यह प्रयास आपको पसंद आ रहा है तो इस सेशन को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। Infusion Notes के यूट्यूब चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। शुरुआत करते हैं साथियों सेशन की। पहला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, पंजाब की सर हिंद नहर किस स्थान से निकाली गई थी? पंजाब की जो सर हिंद नहर है वो किस स्थान से निकाली गई थी, ये आपसे पूछा गया है। तो आंसर है रोपड़ से। कहाँ से निकाली गई थी? तो आंसर होगा रोपड़ से निकाली गई थी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। पंजाब की सर हिंद नहर किस स्थान से निकाली गई थी? तो आंसर होगा रोपड़ से निकाली गई थी। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों, पूछा जा सकता है। आगे बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है, हरियाणा के ताजेवाला ताजेवाला नामक स्थान से कौन सी नहर निकाली गई थी? ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछा है हरियाणा के ताजेवाला नामक स्थान से कौन सी नहर निकाली गई थी? तो आंसर होगा पश्चिमी यमुना नहर निकाली गई थी। पश्चिमी यमुना नहर है जो निकाली गई थी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पंजाब के सरहिंद जो नहर है किस स्थान से निकाली गई थी? तो आंसर है रोपड़ से। और हरियाणा के ताजेवाला नामक स्थान से कौन सी नहर निकाली गई थी? तो आंसर होगा पश्चिमी यमुना नहर निकाली गई थी। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, दक्षिणी भारत में नहरों द्वारा सिंचाई सबसे अधिक किस राज्य में होती है? यानी दक्षिणी भारत में नहरों द्वारा सिंचाई सबसे ज्यादा किस राज्य में होती है? तो आंसर होगा आंध्र प्रदेश में होती है। दक्षिणी भारत में पूछा गया है आपसे, दक्षिणी भारत में नहरों द्वारा सिंचाई है जो सबसे ज्यादा किस राज्य में की जाती है? तो आंसर होगा आंध्र प्रदेश में की जाती है। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन है, तालाबों द्वारा सिंचाई के लिए कौन सा कारक अनुकूल होता है? यानी तालाबों द्वारा सिंचाई के लिए कौन सा कारक है जो सबसे महत्वपूर्ण होता है? तो आंसर होगा पथरीली भूमि होती है, उसमें तालाबों द्वारा जो अगर सिंचाई की जाती है तो काफी फायदा रहता है। इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है तालाबों द्वारा सिंचाई के लिए कौन सा कारक अनुकूल होता है? तो पथरीली भूमि है वह उपयोगी होती है साथियों।
आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, समुद्री मत्स्य ग्रहण क्षेत्र को क्या कहा जाता है? आपसे पूछा है समुद्री मत्स्य ग्रहण क्षेत्र को क्या कहते हैं? तो आंसर होगा महाद्वीपीय मगर तट कहा जाता है। समुद्रीय मत्स्य समुद्री मत्स्य ग्रहण क्षेत्र को क्या कहा जाता है? तो आंसर होगा महाद्वीपीय मगर तट कहा जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों, पूछा जा सकता है आपसे। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है, भारत में समुद्री मछली पकड़ने वाला सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? तो आंसर है केरल में है। जो समुद्री जो मछलियां होती है उसको पकड़ा जाता है सबसे ज्यादा कहां पर है? केरल में। आपसे पूछा है भारत में समुद्री मछली पकड़ने वाला सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? तो आंसर होगा केरल में है जो सबसे ज्यादा समुद्री मछली पकड़ी जाती है साथियों। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन है, रबड़ को किस पेड़ के दूध से प्राप्त किया जाता है? यानी जो रबड़ होता है उसको किस पेड़ के दूध से प्राप्त किया जाता है? तो ब्राजीलियंसिस नामक पेड़ के दूध से प्राप्त किया जाता है। यानी रबड़ है उसको ब्राजीलियंसिस नामक जो पेड़ होता है उससे प्राप्त किया जाता है। आगे है, हरित क्रांति नामक पद का प्रयोग सर्वप्रथम उन्नीस सौ अड़सठ में किस विद्वान ने किया था? तो आंसर होगा विलियम गॉड। आपसे पूछा है हरित क्रांति नामक पद का प्रयोग सर्वप्रथम पूछा है साथियों, और उसमें सन भी दे रखा है उन्नीस सौ अड़सठ में किस विद्वान ने किया था? तो आंसर होगा विलियम गॉड के द्वारा किया गया था। हरित क्रांति नामक पद का प्रयोग सर्वप्रथम उन्नीस सौ अड़सठ में किस विद्वान के द्वारा किया गया था? तो आंसर होगा विलियम गॉड के द्वारा किया गया था। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है, खनिज पदार्थों की दृष्टि से भारत का कौन सा पठार सबसे अधिक धनी है? यानी आपसे पूछा है खनिज पदार्थों की दृष्टि से भारत का कौन सा पठार है जो सबसे अधिक धनी है? तो आंसर होगा छोटा नागपुर का पठार। आंसर रहेगा छोटा नागपुर का पठार। इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है साथियों। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है, भारत के किस राज्य में लोहा अयस्क का उत्पादन सबसे अधिक होता है? भारत के किस राज्य में लोहा अयस्क का उत्पादन है जो सबसे अधिक होता है? तो आंसर होगा उड़ीसा। ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन रहेगा साथियों, आगामी प्रतियोगिता परीक्षा में आपसे पूछा जा सकता है, भारत के किस राज्य में लोहा अयस्क का उत्पादन सर्वाधिक होता है? तो आंसर होगा उड़ीसा में सबसे ज्यादा उत्पादन है जो लोहा अयस्क का होता है।
आगे है लिग्नाइट का सबसे बड़ा उत्पादक कौन सा राज्य है? तो आंसर होगा तमिलनाडु है। लिग्नाइट का सबसे बड़ा उत्पादक कौन सा राज्य है? तो आंसर होगा तमिलनाडु। आंसर क्या रहेगा? तमिलनाडु है जो सबसे ज्यादा उत्पादक राज्य है। आगे है कौन सा कोयला लकड़ी की भांति जलता है? तो आंसर होगा पीट कोयला। आपसे पूछा है कि कौन सा कोयला है जो लकड़ी की भांति जलता है? तो आंसर होगा पीट कोयला है जो लकड़ी की भांति साथियों जलता है। ये भी अपने को पता होना चाहिए। आगे बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है किस नदी बेसिन में सबसे अधिक खनिज पाए जाते हैं? ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। आपसे पूछा है किस नदी बेसिन में सबसे अधिक खनिज पाए जाते हैं, इसको मोस्ट इंपोर्टेंट लगाना साथियों, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है रहेगा। किस नदी बेसिन में सबसे अधिक खनिज पाए जाते हैं? तो आंसर होगा दामोदर जो नदी बेसिन है उसमें सबसे ज्यादा खनिज है जो पाए जाते हैं। दामोदर नदी के बेसिन में सबसे ज्यादा खनिज पाए जाते हैं। आगे है सबसे अधिक कोकर कोयला झारखंड के किस कोयला क्षेत्र से मिलता है? तो जरिया एक क्षेत्र है वहां पे मिलता है कोयला। झारखंड का जो जरिया क्षेत्र है वहां सबसे अधिक कोकर कोयला पाया जाता है साथियों। आपसे पूछा है सबसे अधिक कोकर कोयला झारखंड के किस कोयला क्षेत्र में मिलता है? तो आंसर होगा जरिया क्षेत्र है वहां पर सबसे ज्यादा मिलता है। इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है आपसे। आगे बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन आपके सामने है छत्तीसगढ़ की बेला डिला खान का लोहा किस बंदरगाह से निर्यात किया जाता है? आंसर है विशाखापट्टनम। ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है रहेगा। आपसे पूछा है छत्तीसगढ़ की बेला डिला खान का जो लोहा है वो किस बंदरगाह से निर्यात किया जाता है? तो आंसर होगा विशाखापट्टनम। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों, पूछा जा सकता है आपसे। आगे बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है भारत में खनिजों की दृष्टि से निर्धन क्षेत्र कौन सा है? तो गंगा का जो मैदान है साथियों उसे खनिजों की दृष्टि से है जो निर्धन क्षेत्र है माना जाता है। भारत में खनिजों की दृष्टि से निर्धन क्षेत्र कौन सा है? तो आंसर होगा गंगा का जो मैदान है उसको खनिजों की दृष्टि से है जो निर्धन क्षेत्र है माना जाता है, पूछा जा सकता है। आगे है भारत में सबसे अधिक ऊर्जा किस स्रोत से प्राप्त होती है? तो कोयले पर आधारित ताप विद्युत गृह से। भारत में सबसे अधिक जो ऊर्जा है किस स्रोत से प्राप्त की जाती है? तो आंसर है कोयले पर आधारित ताप विद्युत से प्राप्त की जाती है।
आगे बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, किस प्रकार के लोहा अयस्क में चुंबकीय गुण होते हैं? यानी किस प्रकार के लोहा अयस्क में चुंबकीय गुण होते हैं? तो आंसर है मैग्नेटाइट। इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। किस प्रकार के लोहा अयस्क में चुंबकीय गुण होते हैं? मैग्नेटाइट। आगे है कैगा परमाणु विद्युत गृह किस राज्य में स्थित है? ये क्वेश्चन साथियों शायद बीपीएससी का जो एग्जाम हुआ था बीपीएससी, उसमें पूछा गया था कैगा परमाणु विद्युत गृह किस राज्य में स्थित है? तो आंसर होगा कर्नाटक। इंपॉर्टेंट है, बढ़िया से इसको याद कीजिएगा। आपसे पूछा है कैगा परमाणु विद्युत गृह किस राज्य में स्थित है? तो आंसर होगा कर्नाटक में स्थित है। आगे है विश्वेश्वरैया लोहा इस्पात केंद्र कहाँ स्थित है? तो आंसर होगा भद्रावती में स्थित है। आगे बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है शाहपुर मिल तथा केलिको मिल किस नगर में स्थापित की गई थी? तो आंसर है अहमदाबाद में। शाहपुर मिल तथा केलिको मिल है जो किस नगर में स्थापित की गई थी? तो आंसर होगा अहमदाबाद में स्थापित की गई थी। कौन सी? शाहपुर मिल तथा केलिको मिल किस नगर में स्थापित की गई थी? तो आंसर है अहमदाबाद में है जो स्थापित की गई थी। आगे है पटसन उद्योग किस औद्योगिक क्षेत्र की विशेषता है? तो आंसर होगा हुगली प्रदेश की। आंसर क्या रहेगा? हुगली प्रदेश की। आपसे पूछा है पटसन उद्योग किस औद्योगिक क्षेत्र की विशेषता है? तो आंसर होगा हुगली प्रदेश की। आगे बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है भारतीय रेल तंत्र का सबसे बड़ा मंडल कौन सा है? तो नॉर्दर्न। भारतीय रेल मंडल का सबसे बड़ा मंडल कौन सा है? तो आंसर होगा नॉर्दर्न। भारत की कितने प्रतिशत वर्षा दक्षिणी पश्चिमी मानसून से होती है? तो आंसर होगा पिचहत्तर प्रतिशत वर्षा है जो भारत के दक्षिणी पश्चिमी मानसून से होती है। यानी भारत के, आपसे पूछा है जो भारत की वर्षा होती है दक्षिणी पश्चिमी मानसून से होती है वो कितना प्रतिशत है? तो आंसर होगा पिचहत्तर प्रतिशत है। आगे है पश्चिमी विक्षोभ किस राज्य में शीतकालीन वर्षा करते हैं? तो हरियाणा में ज्यादा करते हैं, ये भी अपने को पता होना चाहिए। तो साथियों ये 25 महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे India GK के। तो इसमें मैंने आपके साथ जो 25 महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे वो शेयर किए, वन लाइनर के रूप में शेयर किए। ये साथियों उन सभी प्रतियोगिता परीक्षा के लिए उपयोगी रहेंगे जिनमें India GK पूछा जाता है, चाहे वो RAS हो, 1st Grade का प्रथम पेपर हो, इसी प्रकार 2nd Grade के प्रथम पेपर में भी India GK पूछा जाता है। इसके अलावा दिल्ली पुलिस हो गया और SSC का एग्जाम हो गया। तो साथियों मेरे द्वारा किया गया यह प्रयास आपको पसंद आया है तो इस सेशन को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। Infusion Notes के यूट्यूब चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। पीडीएफ का लिंक साथियों डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा मैं, वहां से आप पीडीएफ आसानी से डाउनलोड कर पाओगे। धन्यवाद।